Hi everyone, welcome to DIGITAL GK CLASSES. तो जैसा कि आपको पता है कि सीटेट का एग्ज़ाम है और ऑलमोस्ट पूरा ही मैंने आपका सोशल साइंस कंप्लीट करा दिया है। बट आपको पता है कि पेपर टू की जो सीडीपी होती है वो टफ होती है कंपेयर टू पेपर वन। और आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कि पेपर टू की सीडीपी में कुछ ना कुछ गलतियाँ करते होंगे। तो मैंने सोचा कि क्यों ना सीडीपी कराया जाए, और वो भी आपका महामैराथन ही है ये। अभी तक के जितने भी सीटेट ने क्वेश्चंस पूछे हैं सीडीपी में, उन सभी का कंपाइल है ये। जो रिपीटेड है उसको मैंने छोड़ दिया है, जो इंपॉर्टेंट है केवल वही है, ठीक है। तो 2018 से लेके 2023 तक के जितने भी क्वेश्चंस मुझे लगे कि यस ये करा देना चाहिए, क्योंकि बाकी तो आपने कर ही लिया होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि आपको ऐसे ही क्लासेस मिलती रहे। और हाँ, मैंने जैसा कि आपको बोला है कि अगर आप सीडीपी, चाहे वो पेपर वन की हो चाहे वो पेपर टू की हो, अगर आपको सीडीपी में तीस में से तीस लेकर आना है ना, चाहे कोई भी हो, ये मत सोचना कि ये पेपर वन का है तो हम क्यों करें, पेपर टू वाले या पेपर टू का है तो पेपर वन वाले क्यों करें, नहीं। सीडीपी आपको पेपर वन पेपर टू दोनों की करनी है, तभी जाकर आप तीस नंबर स्कोर कर पाएंगे, क्योंकि ये कॉमन सब्जेक्ट होता है। बाकी जितने लोग भी वन लाइनर के लिए पूछ रहे थे सोशल साइंस का, वो मैंने आज से भेजना स्टार्ट कर दिया है पीडीएफ टेलीग्राम में। टेलीग्राम में ही भेजूंगी क्योंकि बहुत सारे ऐसे जेन्युइन कैंडिडेट्स होते हैं जिन्हें सच में ज़रूरत है, तो आप टेलीग्राम में जाकर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। वन लाइनर है, क्वेश्चन आंसर, बस बहुत कम टाइम लगेगा रिवीजन में। चलिए देखते हैं। देखिए, पेपर वन की सीडीपी ईजी होती है, पेपर टू की थोड़ी टफ होती है। जैसा कि मैंने आपको बोला है कि आज मैंने आपको तुक्का लगाने वाले में भी बोला था कि अगर आपको पॉजिटिव लगता है तो आपको उस केस में सारे ऑप्शंस को टिक कर देना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, एक बच्चा है, उसका वृद्धि मतलब ग्रोथ और डेवलपमेंट निम्न में से कौन से कारकों के द्वारा प्रभावित होता है, मतलब किस वजह से उसकी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट प्रभावित हो सकती है। तो परवरिश की शैलियाँ, येस ऑफ कोर्स, अलग हर घर में आपको पता है परवरिश सभी जगह कॉमन एक जैसा तो होता नहीं है, कुछ कुछ ना कुछ डिफरेंसेस होते हैं। आपका जेनेटिक जो स्ट्रक्चर हो गया, आपको किस तरीके का एक्सपोजर मिला है स्कूल में, आपकी खुद की क्या इंटरेस्ट है, ये सभी जो है इफेक्ट करते हैं। So that's why option number four. चलिए दूसरा देखिए, जो बच्चों में डेवलपमेंट चेंजेस आते हैं ना, किस वजह से होता है या इसका क्या मतलब है, ये आपको बताना है। तो देखो, विकास कभी भी समान गति से नहीं होती है, ये ना तो रै, ये रैखिक नहीं होता है, ऐसे ऐसे चलता है, हमेशा सीधी रेखा में नहीं होता है, आपको भी पता है। आपको पता है जो हमारा डेवलपमेंट होता है ना, हमारा जो जेनेटिक है और जो हमारा एनवायरनमेंट है, इसके बीच की अंतःक्रिया है, दोनों का सेम योगदान होता है। देखिए इसका आंसर हो जाएगा तीसरा, वंशानुगत और पर्यावरणीय कार, कारकों के बीच एक जटिल अंतःक्रिया है, क्योंकि विकास जो है वंशानुगत और पर्यावरण दोनों के ऊपर डिपेंड करता है। आपका जेनेटिक्स जेनेटिक्स अच्छा है बट आपको अगर एनवायरनमेंट अच्छा नहीं मिला तो आपकी डेवलपमेंट नहीं होगी, आपको भी पता है। तो ये सारे फैक्टर्स होते हैं, इसलिए तीसरा। चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं।
जैसा कि आप देख सकते हो एजर्शन रीजन लिखा हुआ है कि सभी संस्कृतियों में बच्चे एक ही उम्र में एक ही तरीके से विकास के चरणों से गुजरते हैं। एकदम गलत। हर कल्चर में अलग अलग होता है, सब एक जैसे कैसे डेवलपमेंट सबका एक जैसे कैसे हो सकता है, तो सब एक ना लगे, हर इंसान डिफरेंट होता है। बचपन सार्वभौमिक और एक आयामी होता है, मतलब यूनिवर्सल है और यूनिडायमेंशनल है। अभी मैंने आपको बताया ना, बहुआयामी होता है, एक आयामी नहीं होता है। दोनों ही गलत है, both A and R are false. Four option देखिए, समाजीकरण स्कूल में ही होता है जब बच्चे स्कूल जाना शुरू करते हैं। ऐसा नहीं है समाजीकरण हमारे घर से ही स्टार्ट हो जाता है, और ऐसा नहीं है कि जब आप स्कूल जाएंगे, बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो स्कूल नहीं जाते हैं फिर भी वो काफ़ी अच्छा कर रहे हैं इस समय में। तो समाजीकरण का मतलब ये नहीं होता है कि आपको स्कूल में ही जाओगे तभी होगा। सोशलाइजेशन केवल स्कूल से शुरू नहीं होता है। अगर आप स्पोर्ट्स में अच्छे हैं तो आप, फिर आप जो है उसमें भी अच्छा कर सकते हो, सोशलाइज हो सकते हो। स्कूल द्वितीयक समाजीकरण की एकमात्र संस्था है। अब इसने कर दी ना वही वाली बात जो मैंने आपको टैग वर्ड्स में बताया था कि ये ओनली वाली जो चीज़ें होती हैं वो सही होता ही नहीं है। केवल बोल रहा है कि यही बस है, स्कूल है जो कि द्वितीयक में आता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, दोनों गलत। फोर ऑप्शन। चलिए फाइव ऑप्शन देखिए। सीमा अपनी मम्मी की आज्ञा के बिना, मतलब बिना अपनी मम्मी के परमिशन के रसोई से मिठाई खाने, अच्छा रसोई से मिठाई खाने में डरती है, ठीक है, उसे लगता है कि मम्मी को पता लगने पर उसे सज़ा मिलेगी। तो ये तो वही बात हो गई कि मेरे को मिठाई मन हो रहा खाने का, बट मैं खा भी नहीं सकती हूँ, नहीं तो मुझे पनिशमेंट मिलेगा। तो कोलबर्ग के नैतिक सिद्धांतों के अनुसार ये सीमा किस स्तर पे है? Identify the stage of moral development of Seema according to Kohlberg's theory of moral development. अब कोलबर्ग की थ्योरी आपने पढ़ी होगी ना, जिसने नहीं पढ़ी है उससे नहीं समझ में आएगा, पढ़ लेना। ये उनके अकॉर्डिंग प्री कन्वेंशनल स्टेज है जिसमें हमें हम पनिशमेंट के डर की वजह से वो काम नहीं करते हैं, ठीक है ना। इसमें तो ये आपको याद रखना है, पूर्व पारंपरिक स्तर। जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास किस प्रक्रिया द्वारा सुगम होता है, मतलब फैसिलिटेट होता है। तो आप बताइए इसमें से क्या हो सकता है जिसकी बात जीन पियाजे करते हैं। तो इन्होंने एडॉप्टेशन की बात की है पियाजे ने, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। जीन पियाजे द्वारा प्रस्तावित विशेषताओं के साथ चरणों की सही सुमेलित जोड़ी चुनो। मतलब इनके आपको पता है ना चार स्टेज हैं, एस पी, यहाँ पे देखिए sensory motor, pre operational, concrete, formal. तो इस स्टेज में इन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई हैं कि बच्चा इस स्टेज में ऐसे काम करता है, तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा सही तरीके से सुमेलित है।
तो देखो आपको पता है कि हमारा जो फॉर्मल होता है, फॉर्मल इसमें हम जो है इमेजिनेशन फॉर्म में सोचने लगता है बच्चा, मतलब हाइपोथेटिकल जो रीजनिंग थिंकिंग है ना वो डेवलप हो जाती है। तो ये तो सही है। कॉन्क्रीट में लिखा है कि क्रियाओं को मानसिक तौर पर परिवर्तन में सक्षम, मेंटली रिवर्स कर लेता है, तो ये बात गलत है, यहाँ पर वो रिवर्स नहीं कर पाता है। फिर यहाँ पे लिखा है कि पूर्व संकेत प्री ऑपरेशनल में ऑब्जेक्ट परमानेंस, बल्कि ये तो सेंसरी मोटर में आता है ना, ऑब्जेक्ट परमानेंस आपने देखा होगा सेंसरी मोटर में आता है। और सेंसरी मोटर में लिख रहा है कि नाटकीय, वहाँ तो बच्चे सेंसेस के माध्यम से सीखते हैं, प्ले में इतने इंगेज नहीं हो पाते हैं, ठीक है। तो सही तरीके से जो सुमेलित है वो हमारा फोर है। एट क्वेश्चन देखिए, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चों को सीखने में सक्षम बनाने के लिए इनमें से कौन सी कारक की महत्वपूर्ण भूमिका है? और आपको बताइए, लेक्चर, पनिशमेंट, रिवॉर्ड्स नहीं, डायलॉग। इनके अकॉर्डिंग बच्चे को सीखने में सक्षम बनाने के लिए सबसे जो इम्पोर्टेंट एक्टिविटी है वो है डायलॉग, डिबेट, एक तरीके से संवाद, उसके माध्यम से बच्चा एक दूसरे से सीखेगा। पहला हो जाएगा। नाइन देखिए, निम्न में से किस मनोवैज्ञानिक ने प्रतिपादित किया कि अंतःक्रिया की बच्चे के भाषिक विकास में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है? मतलब which psychologist formulated the theory in which interaction is considered the most important in language development of a child. तो आपको पता है लैंग्वेज की बात कौन करता है? लेव वाइगोत्स्की। दूसरा, ये हमारा दसवां है, तार्किक गणितीय बुद्धि की क्षमताओं में क्या शामिल है? The abilities in logico mathematical intelligence include. चलिए पढ़ते हैं। छवियों में हेरफेर, ग्राफिक कौशल और स्थानीय तर्क, कुछ भी जिससे दो अधिक आयाम शामिल हो ये नहीं होगा। लय ताल के प्रति संवेदनशीलता, बात किस चीज़ की हो रही है? लॉजिको मैथमेटिकल इंटेलिजेंस की, इस चीज़ को ध्यान रखना। फिर विशिष्ट पीच, स्वर, लय के बीच अंतर करो, पूर्व ज्ञान के आधार पर वर्गीकरण करना, पैटर्न पहचानना और विचारों के बीच संबंध बनाना। यस, ये सही है। देखिए ये सारी चीज़ें अगर आप देखें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर ज़्यादा फोकस किया गया है संवेदनशीलता पे, अंतर पे, बट इसमें सब कुछ लिख दिया है ना कि आपको पहले से जो चीज़ पता है आपने उसके अकॉर्डिंग पहचाना, उसको क्लासीफाई कर आप कर सकते हो, आप पैटर्न पहचान सकते हो, पहचान सकते हो, विचारों के बीच संबंध बना सकते हो। So that's why option number four, ठीक है, ये शामिल है लॉजिको मैथमेटिकल इंटेलिजेंस में।
ये थोड़ा हटके क्वेश्चन पूछा था। इलेवन क्वेश्चन देखिए, किशोरों की जेंडर भूमिकाओं व रूढ़िवादियों के प्रति दृष्टिकोण और मूल्यों को निर्धारित करने में विज्ञापन और फिल्में एक बड़ा प्रभाव डालती हैं। यस, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है। अगर आप देखो तो आज के समय में काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस करते हैं एडोलसेंस को जेंडर रोल्स, स्टीरियोटाइप्स, और वो भी फिल्म्स एंड एडवर्टीजमेंट के माध्यम से, क्योंकि मीडिया जो है ना एक पावरफुल प्राइमरी एजेंसी है सोशलाइजेशन का। किसके लिए? एडोलसेंस के लिए, फॉर एडोलसेंस। हंड्रेड परसेंट सही है। आपने देखा होगा अभी इन्फ्लुएंसर्स बहुत सारे ऐसे हैं, अगर वो बहुत फास्ट बाइक चलाते हैं तो जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं ना वो उनको फॉलो करते हैं, उनके जैसा हेयर स्टाइल बनाएंगे, उनके जैसे कपड़े पहनते हैं। इवन अगर वो कहीं बता दे कि हम यहाँ आने वाले हैं, सारे बच्चे पहुँच जाएंगे, कोई बिना किसी रीज़न के, कोई वहाँ पे फ़ायदा नहीं हो रहा है, किसी का फ़ायदा नहीं हो रहा है, कौन सी वो किताबें बांटने वाले हैं या फिर आपको कुछ ज्ञान की भाषा नहीं, मतलब पॉपुलैरिटी के पीछे हैं सब कोई। तो हंड्रेड परसेंट सही है कि आज के समय में मीडिया का बहुत जो है एक शक्तिशाली एक तरीके से देखा जाए काफ़ी इम्पैक्ट पड़ता है। So first option will be right. Twelve question देखिए, विभिन्न पृष्ठभूमि के बच्चों को बच्चे सीखने की सुविधा के लिए शिक्षकों को चाहिए कि, देखो अलग अलग बैकग्राउंड होगा, ये हर बच्चे का होगा, तो टीचर को क्या चाहिए? क्या वो ऐसे ही बिना किसी कॉन्टेक्स्ट के करिकुलम का पालन करे, ये होगा, या फिर वो सभी के लिए मतलब डिफ्रेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन दे, सभी पे लागू ना करे, विभेदित होना चाहिए, या फिर मैंने पहले बताया ये मानकीकृत एक नेगेटिव टैग वर्ड है, इसको काट देना। मैंने ये भी बताया था गैर प्रासंगिक भी, प्रासंगिक भी नेगेटिव टैग वर्ड है, और बहिष्करण मतलब निकाल दो, ये तो एकदम गलत है। देखो अलग अलग बैकग्राउंड से बच्चे होंगे तो हमको डिफ्रेंशिएटेड इंस्ट्रक्शंस को इम्प्लीमेंट करना है। और ये क्वेश्चंस पूछा जाता है इंटरव्यू में, आपको पता है वहाँ पे पूछते हैं कि अगर अलग अलग पृष्ठभूमि का बच्चा होगा आपकी क्लास में और आप उनको सिखाना चाहते हो, सिखाने की सुविधा के लिए आप ऐसा क्या यूज़ करोगे, तो आप वहाँ पे बोल सकते हो कि हम डिफ्रेंशिएटेड इंस्ट्रक्शंस जो है इम्प्लीमेंट करेंगे। इससे बेस्ट आंसर तो आपको मिल ही नहीं सकता है। दूसरा, चलिए आप यहाँ पर देख सकते हैं असेसमेंट। देखिए क्वेश्चन नंबर हमने अभी तक कितने किए हैं, बारह क्वेश्चन कर लिया है, ठीक है। हमारा ये थर्टीन नंबर का क्वेश्चन है। आकलन क्या है, असेसमेंट।
आप बताओ, आप क्लास में या आप किसी का भी असेसमेंट कर रहे हो, किस वजह से कर रहे होगे, क्या उसका रीज़न है? क्या हम इसको दिशा देने के लिए करते हैं, निर्धारित करने के लिए कि क्या हमको पढ़ाना है, या इसको सीखने से नहीं जोड़ना चाहिए क्योंकि अलग अलग प्रक्रियाएं हैं। आकलन को बच्चों को समान क्षमता समूह धीमे सीखने वाले बुद्धिमान बच्चों से अलग कर दो, मतलब कमज़ोर बच्चों को एक साइड, तेज बच्चों को एक साइड, एकदम गलत। आकलन को बच्चों के सीखने की तैयारी से लेकर शिक्षण अधिगम प्रक्रिया का एक अभिन्न अंग होना चाहिए। जी हाँ, आकलन आपका इसलिए नहीं है कि आपको डायरेक्शन देना है कि क्या पढ़ाना है क्या नहीं पढ़ाना है। जो हमारा असेसमेंट होता है should be an integral part of teaching learning process, beginning from assessing children's readiness to learn. कि आप बच्चों को तैयार तो करो पढ़ने के लिए, ये होता है आकलन। आकलन का मतलब ये नहीं है कि आप किसी को अलग कर दें कि तुम धीमे सीखते हो तुम बुद्धिमान हो। So option number four. Fourteen question देखिए, आपका जो इन अ प्रोग्रेसिव क्लासरूम एक प्रगतिशील कक्षा है, तो जब प्रगतिशील है तो मतलब आप समझ ही सकते हो कि बच्चे बहुत एक्टिव होंगे, सोशल इन कैरेक्टर होंगे, ठीक है, पैसिव तो हो ही नहीं सकते हैं। एग्जाम ओरिएंटेड, टेक्स्ट बुक पे टेक्स्ट बुक पे फोकस बिल्कुल भी नहीं। प्रोग्रेसिव क्लासरूम में बच्चे आपको बहुत एक्टिव दिखेंगे, बहुत ही सोशल दिखेंगे, मतलब कि एक दूसरे से इंटरेक्शन कर रहे हैं। सो दूसरा, अपने मार्क्स ज़रूर बताना, सभी लोग बताइएगा प्लीज़, ताकि इसे पता चले मुझे कि आप में से कितने लोग जो हैं सच में आप लोगों के जो है स्कोर इम्प्रूव हुए हैं, ठीक है। अब ये हमारा फिफ्टीन क्वेश्चन है। शिक्षकों को बच्चों के मूल्यांकन के लिए, अभी मैंने आपको बताया था ना मानकीकृत पाठ्यक्रम, मैंने टैग वर्ड में भी लिखा हुआ है, ये नेगेटिव होता है, कभी सही हो ही नहीं सकता है। मतलब मैं अगर बच्चों का असेसमेंट करूंगी तो मैं क्यों यूज़ करूंगी मानकीकृत, ये तो अच्छा चीज़ नहीं है, इनका हम पालन नहीं करेंगे, गलत। समावेशी शिक्षा का उद्देश्य मतभेदों को खारिज कर सभी बच्चों को समान बनाने की दिशा में काम करना है, बिल्कुल भी नहीं, सभी को खारिज करके नहीं, बल्कि हम इवन समावेशी, आपने क्लासरूम देखे देखे होंगे, इंक्लूसिव क्लासरूम, हर तरीके का बच्चा एक क्लास में बैठा है और हम उनके ज़रूरत के अकॉर्डिंग चेंजेस करते हैं। लाइक अगर किसी को नहीं सुनाई दे रहा है अच्छे से तो हम उनको आगे बैठा देते हैं, दिखाई नहीं दे रहा है तो भी हम आगे बैठाते हैं, हम खारिज नहीं करते हैं उनके डिफरेंसेस को जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो फोर हो जाएगा, दोनों गलत हैं। आप सिक्सटीन देख सकते हैं। देखिए, जब विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे एक समावेशी कक्षा में प्रवेश लेते हैं तो कौन सा कथन सही है? अभी मैंने आपको थोड़े अभी तो समझाया कि समावेशी कक्षा का मतलब क्या होता है, हम उसके अकॉर्डिंग चेंज करते हैं। तो विशिष्ट बच्चों का सामान्य बच्चों के साथ सीखना, मतलब ये वास्तविक नहीं, ये गलत लिख दिया, अवास्तविक लिख दिया, मतलब सही नहीं है, गलत। फिर उसके बाद आप देखो, विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे सीखने के लिए अभी अभिप्रेरित नहीं होते, मतलब वो मोटिवेट नहीं होते, एकदम गलत। शिक्षकों को शिक्षण की पद्धतियों में बदलाव की आवश्यकता है। जी हाँ, मैंने क्या बताया था कि हम बच्चों के अकॉर्डिंग चेंज करते हैं अपने टीचिंग स्ट्रैटेजी में। इससे सभी बच्चों के साथ कार्य करने की क्षमता व अलग अलग दृष्टिकोण को तुल्य करने के कौशल सुदृढ़ होते हैं। तो तीसरा एंड चौथा, दूसरा, ठीक है। सेवनटीन देखिए, प्रतिभाशाली अधिगमकर्ताओं के संदर्भ में लीक से हटकर सोचने का इस्तेमाल किसके लिए किया जाता है? आउट ऑफ द बॉक्स। कई बार आपने देखा होगा कुछ लोग बहुत आउट ऑफ द बॉक्स सोचते हैं। हम ये किसके लिए करते हैं? जो डाइवर्जेंट सोचते हैं। आउट ऑफ द बॉक्स का मतलब क्या है कि कोई प्रॉब्लम आई और हम लोग परेशान हैं कि यार क्या होगा क्या होगा, और कुछ हैं जो जो एक नहीं मल्टीपल सोल्यूशन बता देते हैं, उसको बोलते हैं out of the box. And multiple जो है सोच या मल्टीपल जो सोल्यूशन होता है उसको हम डाइवर्जेंट थिंकिंग बोलते हैं, ठीक है, अपसारी सोच। फोर, और एक बहुत अच्छा वर्ड है ये डाइवर्जेंट जो है ना, पॉजिटिव वर्ड है। एटीन देखिए, शिक्षा में समावेश, फिर से वही क्वेश्चन रिपीट हो चुका है। समावेश का मतलब क्या होता है बताओ? समावेश का मतलब क्या है कि हम सभी बच्चों को क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं, केवल विशेष विद्यालय में नहीं, ना ही केवल प्रतिभाशाली बच्चों का, ना ही केवल उनके लिए अलग अलग प्रावधान करते हैं, बिल्कुल भी नहीं। हम क्या करते हैं, सभी बच्चों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का प्रावधान करते हैं। हम क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करते हैं सभी को। सो ऑप्शन नंबर टू। नाइनटीन देखिए, बहुत आसान है। डिसलेक्सिया का मतलब ही क्या होता है? पढ़ने में प्रॉब्लम आती है, दूसरा हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप ट्वेंटी देख सकते हैं, इसमें से कौन सा समावेशी कक्षा की विशेषता नहीं है? अभी हमने पढ़ा ना, तो ये देखो मुझे तुरंत दिख गया, मानकीकृत हो ही नहीं सकता है। स्टैंडर्डाइज मतलब आपने फिक्स कर दिया, मतलब सभी के लिए पैमाना एक जैसा है। कैसे सभी के लिए हो सकता है? कुछ जल्दी सीखते हैं, कुछ लेट सीखते हैं, तो सभी के लिए एक जैसा तो नहीं हो सकता ना। सहकारात्मक मतलब एक दूसरे की हेल्प कर, करने के लिए, और सार्वभौमिक डिज़ाइन, उपयुक्त समायोजन, बट ये नहीं हो सकता है। चलिए ट्वेंटी वन देखिए, माध्यमिक स्कूल है आपका, ठीक है। माध्यमिक स्कूल में जो शिक्षक होते हैं क्या करते हैं, पॉजिटिव वाला बताना है। देखो, एक रूपी व कठोर पाठचर्या का पालन करते हैं, गलत। मानकीकृत अभी मैंने आपको बताया सही हो ही नहीं सकता है। प्रश्न पूछने को हतोत्साहित कर रहा है ये तो, ये तो डिमोटिवेट कर रहा है। सीखना कि कैसे सीखते हैं, एनकरेज करो ना बच्चों को कि आपको कैसे ये सीखना है, और ये बहुत अच्छा वर्ड है, सो दैट्स वाई फोर.
बाईस देखिए, जो अधिगम होता है, लर्निंग होती है, उसमें सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत किस पे फोकस करती है? क्या वो रटने पे जोर देती है? बिल्कुल भी नहीं। क्या वो निर्देश की भूमिका पर जोर देते हैं कि हमको बच्चों को केवल निर्देश देना है? सीखने में सामाजिक संदर्भ की भूमिका को अहम मानते हैं। पुनर्बनन व मतलब आप बच्चों को अवार्ड दे रहे हो, पनिशमेंट दे रहे हो, इसको हम इस्तेमाल करते हैं? बिल्कुल भी नहीं। हम क्या करते हैं यहाँ पर सामाजिक संदर्भ की भूमिका को, मतलब जो बच्चा जिस सामाजिक संदर्भ से है हम उसको काफ़ी इम्पोर्टेंस देते हैं। ये नहीं कि आप किसी को एक्सेप्ट कर रहे हो, किसी को अवॉइड कर रहे हो, हम सभी को अहम मानते हैं। सो तीसरा ट्वेंटी थ्री देखिए, पियाजे और वाइगोत्स्की के अनुसार सीखना किस प्रकार होता है? पियाजे और वाइगोत्स्की ने क्या बताया है सीखने के बारे में, किस तरीके से होता है? दोनों ने बताया है एक्टिव इंगेजमेंट ऑफ लर्नर्स। ठीक है, मतलब बच्चों का जो है पार्टिसिपेशन वो एक्टिव होना चाहिए, सक्रिय, दोनों ने बोला है। सो फोर ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी फोर देखिए, देखिए एक शिक्षक के रूप में आप अपने विद्यार्थियों में समस्या समाधान को जो है कैसे सुगम बनाएंगे कि बच्चों के अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी आए? बताइए, क्या आप उनको डर, डर, उनके अंदर डर पैदा करोगे, उनको आप स्ट्रेस दोगे? गलत। निष्क्रिय तो कभी हो ही नहीं सकता है। क्या आप याद करने पे फोकस कर रहे हैं? गलत। सबसे लंबा वाला आंसर मैंने आपको बताया था तुक्के में कि कई बार हो जाता है सही। सो फोर ऑप्शन सही होगा। विचार मंथन को मैं प्रोत्साहित करूंगी, उपमाओं और अनुमानों जैसी रणनीतियों के उपयोग को प्रोत्साहित करके। सो फोर ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए ट्वेंटी फाइव देखिए। When students experience the emotion of their learning is likely to be influenced positively. जब विद्यार्थी की भावना का अनुभव करते हैं तब उनके सीखने पर एक सकारात्मक प्रभाव पड़ने की क्या संभावना है? तो इसमें से क्या होगा? तनाव, शर्म, हीनता, संतुष्टि। और आप भी जानते हैं कि ये ऊपर के वन टू थ्री तो नेगेटिव वर्ड हैं, ये तो हो ही नहीं सकता है। संतुष्टि जो है सेटिस्फैक्शन, जब विद्यार्थी ना संतुष्टि की भावना का अनुभव करते हैं तब देखना आप उनके सीखने पे ना काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है। सो फोर ऑप्शन सही हो जाएगा। पच्चीस हो गया। ट्वेंटी सिक्स देखिए, अभी बहुत क्वेश्चन करना है तो आप प्लीज़ पूरा देखना ज़रूर। यहाँ तक हो गया। देखिए अपने पूर्व ज्ञान के आधार पर बच्चों के सहज अनुमान लगाने को क्या करना चाहिए? हतोत्साहित बिल्कुल भी नहीं। क्या आप उनको खारिज कर दोगे, उनको दंड दंड दोगे? बिल्कुल भी नहीं। हम क्या करते हैं, सुसाधित करते हैं, ठीक है। तो 26 का दूसरा, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं देख लो, फैसिलिटेट। फैसिलिटेट सुविधा करता, मतलब आप बच्चों को जो जिसमें प्रॉब्लम आ रही है आप उसके अकॉर्डिंग चेंज कर रहे हैं, तो इसी वजह से हमारा फैसिलिटेट हो जाएगा जो कि दूसरा है। 27 देखिए, विद्यार्थियों के अर्थ बनाने की प्रक्रिया को किस प्रकार सुगम बनाया जाना चाहिए? क्या होगा इसका राइट आंसर? मतलब मैं चाहती हूँ, जैसे आप क्लास में टीचर हो, ठीक है, तो आप चाहोगे ना कि बच्चे मीनिंगफुल लर्निंग हो बच्चों की, उसके लिए आप क्या करोगे? क्या उनको बोलोगे कि देखो तुमको बार बार प्रैक्टिस करनी है, निष्क्रिय तो होगा ही नहीं, आप उनको अवार्ड दो? नहीं, हम चाहेंगे कि बच्चा एक्सपेरिमेंट करे, डिस्कवरी करे, खोजबीन करे, ठीक है। सो फोर। ट्वेंटी एट देखिए, समस्या समाधान की प्रभावशाली रणनीति इसमें से कौन सी नहीं है? तो प्रकार्यात्मक तो है, और हमारा स्वानुभवी भी है, हमारा कलन विधि भी है, नहीं पूछा है ना, पश्चगामी कार्यकारी युक्ति ये नहीं है, ठीक है। और एक बार आप इसको देख लें, इंग्लिश में देख लीजिए क्या पूछा है कि is not an effective problem solving strategy. Heuristic का मतलब पता है ना आपको, खोजबीन होता है, एल्गोरिदम भी सही है, फंक्शनल फिक्स्डनेस भी सही है, बट वर्किंग बैकवर्ड्स मतलब पीछे वाली चीज़ों को देख के आप काम कर रहे हो, पीछे एक तरीके से बैकवर्ड, वर्किंग बैकवर्ड्स एक नेगेटिव वर्ड है, और यही एक इफेक्टिव प्रॉब्लम सॉल्विंग स्ट्रेटेजी नहीं है, ठीक है। सो दूसरा, चलिए, और 29 देखिए लिखा है, एक सामाजिक रचनावादी कक्षा कक्ष में सीखना, मतलब एक सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट जहाँ पे ज्ञान का निर्माण हो रहा है वहाँ पे सीखना सिखाने का क्या मतलब है? पैसिव होगा? बिल्कुल भी नहीं। Has a social character, text book पे फोकस होगा? नहीं। एग्जाम ओरिएंटेड होगा? नहीं। जो भी कंस्ट्रक्टिविस्ट होते हैं ना क्लासरूम, वहाँ पर आप देखोगे कि एक सोशल कैरेक्टर होगा, बच्चे एक दूसरे से सीख रहे हैं एक्टिव तरीके से, ठीक है ना, सक्रिय तरीके से। तो 29 का 2 हो जाएगा। और तीसवा क्वेश्चन, थर्टी क्वेश्चन देखिए आप, निम्न में से कौन सा कारक बच्चों की विफलता के लिए जिम्मेदार है? मतलब बच्चे फेल क्यों हो जाते हैं, इसका रिस्पॉन्सिबल कौन है? देखो, हर एक एक इंसान के वजह से तो हम नहीं बना सकते ना करिकुलम, तो ये तो नहीं होगा। संदर्भित पाठ्यचर्या कॉन्टेक्स्ट में है, सही है। चक्रीय है मतलब सर्कुलर है, ये भी सही है। बट आपने क्या कर दिया ना, फिक्स कर दिया है। आप खुद देखो, ये क्लास है, इसमें कोई बच्चा तेज होगा, कोई कमज़ोर होगा, ठीक है, कोई बीच का होगा, बट इन सभी के लिए हमने क्या कर दिया है, सिलेबस तो फिक्स कर दिया ना, सभी के लिए फिक्स है। तो कई बार ये रीज़न होता है फेल होने का। वैसे भी मानकीकरण नेगेटिव है, जिसको ना भी समझ में आए वो भी इसको कर ही देना, ठीक है, फोर ऑप्शन। तो आप देख सकते हो स्पाइरल करिकुलम तो बहुत अच्छा होता है, individual contextualised, but standardise negative word है, फेल्योर का रीज़न ये है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। कथन, सभी बच्चों को बचपन में खेलने के अवसर और समय नहीं मिलता है। All children do not get opportunities and time for play in the in their childhood. क्योंकि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो खेलने के समय पे जिनकी मजबूरी होती है, उनको बाहर में काम करना होता है। आपने देखा हो बहुत से छोटे छोटे बच्चे होते हैं जो दुकानों में काम करते हैं, उनके पास उन नहीं है क्योंकि उनके लिए पैसा कमाना ज़्यादा ज़रूरी है। सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भों के आधार पर बच्चे बचपन को अलग अलग तरीके से अनुभव करते हैं। अब एक बच्चा है जिसके पास सारी फैसिलिटी है, वो आराम से मस्त पढ़ाई भी करेगा, खेलेगा, घूमेगा, और एक बच्चा ऐसा है जिसके पास समय ही नहीं है खेलने का, क्योंकि रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ चुकी है उसके ऊपर। सो पहला सही है। चलिए, और ये बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है। दूसरा देखते हैं। दूसरा देखिए, बच्चों के विकास के संदर्भ में कौन सा सही है? तो पहला लिखा हुआ है कि बच्चों का संज्ञानात्मक और सामाजिक विकास केवल उसके वातावरण पर निर्भर करता है, ख़त्म। केवल नेगेटिव है, केवल ये भी ख़त्म। केवल वाले वर्ड सही नहीं हो सकते हैं क्योंकि हमसे पॉजिटिव पूछ रहा है, बोल रहा है कि केवल जेनेटिक्स पे डिपेंड करता है, नहीं। बच्चों का विकास में अभी हमने पढ़ा ना कि आनुवंशिकता और वातावरण दोनों ही रिलेटेड हैं। हाँ, ये नहीं बोल सकते कि किसका फिफ्टी परसेंट है, हो सकता है इसका फिफ्टी हो और इसका मान लो इसका फोर्टी हो, इसका सिक्सटी हो, तो कुछ भी हो सकता है, रेशियो कुछ भी हो सकता है, बट दोनों डिपेंड करते हैं। तो तीसरा, बच्चों के विकास के विभिन्न आयामों में आनुवंशिकता व वातावरण का अलग अलग प्रभाव पड़ता है, यस। तो हमारा तीसरा ऑप्शन। तीसरा देखिए, अभी मैंने आपको बताया कि विकास कैसा है, विकास की प्रक्रिया कैसी है, बहुआयामी है, मल्टी डायमेंशनल है, ठीक है, पहला।
फोर ऑप्शन देखिए, बच्चों के विकास की दिशा कैसी होती है और प्रत्येक बच्चा कैसे होता है, बताइए। तो जो बच्चों की विकास की दिशा होती है ना, याद रखना अलग अलग होती है, डिफरेंट होती है, सिमिलर कभी नहीं होगी, एक जैसा कभी नहीं होगा। और वो हर बच्चा अपनी गति से विकास करता है, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ पे लिखा है समान रूप से, ये भी गलत। हर बच्चा का डेवलपमेंट अलग है और हर बच्चे का जो विकास की गति है वो भी अलग होती है। सो डिफरेंट है और वो अपने ओन पेस में डेवलप करते हैं, ठीक है। चलिए पांचवा देखिए, देखिए क्या लिखा है, proximo distal principle of development किससे रिलेटेड है बताइए। क्या वो फिजिकल से है, कॉग्निटिव से है, इमोशनल से है, पर्सनालिटी से है? आपको आपको भी पता है कि प्रॉक्सिमो डिस्टल जो है हमारे फिजिकल से रिलेटेड है ना, फिजिकल डेवलपमेंट मतलब शारीरिक रूप से विकास होता है इसमें। तो पांचवे का पहला समीप दूराभिमुखी जिसे बोलते हैं, शारीरिक विकास से संबंधित है। चलिए सिक्स देखिए, पूछ रहा है आपसे ये किशोरों के समाजीकरण के लिए, सोशलाइजेशन के लिए इसमें से कौन सी संस्थाएं महत्वपूर्ण द्वितीयक संस्थाएं हैं। मतलब आपका सेकंड जो है इंस्टीट्यूट के बारे में पूछ रहा है, जो कि स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, secondary agencies for socialization of adolescents, जो किशोर हैं, ठीक है, उनके लिए। तो बताइए, मीडिया है, किताब है, धर्म है, हाँ ये तीनों ज़रूरी हैं। इसमें कानून लिख दिया है, इस वजह से ये गलत हो जाएगा। कानून नहीं है, परिवार की वजह से, क्योंकि आपका हमसे पूछा है ना द्वितीय, तो कानून तो सही है बट ये परिवार आपका प्राथमिक है, इस वजह से गलत। यहाँ पर भी परिवार हमारा प्राथमिक है, यहाँ पर भी हमारा प्राथमिक है परिवार, इस वजह से गलत, क्योंकि हमसे सेकंड पूछ रहा है जहाँ से बच्चे सीखते हैं, तो वो हमारा मीडिया, किताब और धर्म पहला। सातवां देखिए, पियाजे मानसिक संरचनाएं जो सोच का आधार है के लिए एक वर्ड का यूज करते हैं, कौन सा वर्ड है वो? स्कीमा, जहाँ पे फुल ऑफ इंफॉर्मेशन, मतलब जो इन्फॉर्मेशन से भरी हुई है, ठीक है, स्कीमा का यूज़ करते हैं पियाजे, जिसे बोलते हैं मानसिक संरचनाएं जो कि सोच का आधार है। तीसरा। आठवां देखिए, इसमें से पूछ रहा है कि कौन सा सही तरीके से मैच है, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं, फिर से वही क्वेश्चन रिपीट किया है, आप देख सकते हो।
तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आपको भी दिख गया होगा कि कॉन्क्रीट में बच्चे जो हैं यूज़ करने लगते हैं logic in in a concrete ways, मतलब तर्क का मूर्त समस्याओं पर प्रयोग करने स्टार्ट कर देते हैं। ये तो सही है, बाकी की चीज़ें गलत हैं क्योंकि सेंसरी मोटर में बच्चा सीरिएशन कंजर्वेशन कहाँ कर पाता है, ये तो बच्चा कॉन्क्रीट में करता है, गलत। फिर प्री ऑपरेशनल में बोल रहा है कि बच्चा हाइपोथेटिकल सोचने लगता है, ये भी गलत क्योंकि ये तो फॉर्मल में होता है। और फॉर्मल में लिख दिया है कि बच्चों के अंदर जो है एनिमिस्टिक थिंकिंग आ जाती है, जो कि एकदम गलत, ये तो ख़त्म हो जाता है ना यहाँ तक आते आते। तो इस तरीके से आप देखो तो सही तरीके से केवल तीसरा मैच ऑफ the following में सही है। नाइन क्वेश्चन देखिए, पियाजे के सिद्धांत के अनुसार स्थगित अनुकरण व नाटकीय खेल करने की क्षमता बालक द्वारा संसार को संवेदी चालक परिप्रेक्ष्य में देखने के चरण से आगे बढ़कर संसार को किसके आधार पर संज्ञान करने की ओर लेकर जाता है? तो आपको भी पता है मानसिक प्रतिनिधित्वता, ठीक है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला। एक बार इंग्लिश में भी देख लो, देखो लिखा हुआ है मेंटल रिप्रेजेंटेशन, क्योंकि बात किस चीज़ की हो रही है कि आप इंगेज कर सकते हो in deferred imitation, make believe play in Piaget's theory marks the transition from a sensory motor approach to the world to a cognitive. ये जो कॉग्निटिव वर्ड लिख दिया ना, यहीं से सारा आंसर आ गया। कॉग्निशन का मतलब ही होता है ब्रेन, ठीक है, सो फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। दसवां देखिए, माहिरा है उसका मानना है कि सही व गलत का नियंत्रण बाहरी कारकों से होता है, जो बाहर मतलब एक्सटर्नली कंट्रोल्ड है, ये क्या सही है क्या गलत है, और वह प्राधिकारों के द्वारा लागू किए गए नियमों को स्वीकारती है और वो एक्सेप्ट करती है जो भी अथॉरिटीज़ के जो नियम हैं। तो आखिर में ये कोलबर्ग का कौन से स्टेज पे है, क्योंकि उसको लग रहा है कि यार देखो जो सही है गलत है बाहर से आता है, मतलब जैसे कि ट्रैफिक रूल्स है वो सभी के लिए है और वो कंट्रोलेबल है ना, आप उसको आपको आप उसको एक्सेप्ट भी करेंगे। तो ये किस स्टेज पे है, ये माहिरा कौन से स्टेज पे है कोलबर्ग के अकॉर्डिंग? प्री कन्वेंशनल है, पनिशमेंट का भी तो डर है, सो ऑप्शन नंबर फोर पूर्व पारंपरिक। इलेवन देखिए, लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मेन रीज़न क्या है? आपको भी पता है इन्होंने वाइगोत्स्की जी ने सामाजिक जो इंटरेक्शन है उसकी उस पर ज़्यादा फोकस किया है क्योंकि बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया से ज़्यादा सीखते हैं। तीसरा, यह विचार कि भाषा संज्ञानात्मक विकास को सुगम बनाती है, ये किसने दिया है? किसने दिया है बताओ? वाइगोत्स्की ने दिया है, ठीक है। भाषा की बात कौन करता है? वाइगोत्स्की।
थर्टीन देखिए, ले वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को प्रभावित करने के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? एडॉप्टेशन की बात तो पियाजे करते हैं, इन दोनों की बात तो कोई करता नहीं है यहाँ पे। तो वाइगोत्स्की जी ने सांस्कृतिक जो कल्चरल जो टूल्स है ना उसको बहुत इंपॉर्टेंस दिया है। सो ऑप्शन नंबर फोर, ठीक है। चलिए फोर्टीन क्वेश्चन देखिए, रात में जगहों को पहचानने व उसके अनुरूप संचालन करने जैसे कि नौ नौचालन के कौशल हैं। जैसे कि मान लो Ram has a strong ability to recognise and manipulate wide spaces such as navigation, ठीक है। तो according to Howard Gardner Ram is having, तो राम के पास कौन सा ये है, कौन सा इंटेलिजेंस है, ये आपसे पूछ रहा है। तो आप बताओ जो जगह को पहचान सकता है, जिसको दूरी के बारे में भी पता है, वो किस, तो ऐसे इंटेलिजेंट को हम स्पेशल बोलते हैं ना, स्थानिक बुद्धि है उसके पास, ठीक है। सो तीसरा फिफ्टीन क्वेश्चन देखिए, मूल्यांकन असेसमेंट, मूल्यांकन की योजना बनाते समय शिक्षक को निम्न में से किन बातों में ध्यान नहीं रखना चाहिए, नहीं पे फोकस करना, ठीक है। चलो तो देखते हैं क्या हो सकता है इसका आंसर। छात्रों की तैयारी का स्तर क्या है, आ, हम लेवल पे फोकस नहीं करेंगे। मूल्यांकन की कौन सी विधि मुझे शिक्षा शास्त्र में अंतर्दृष्टि प्रदान करेगी? मैं छात्रों का नामीकरण व पृथक्करण कैसे कर सकता हूँ? अलग अलग छात्रों के सीखने की अवस्था के बारे में पता लगाने के विभिन्न तरीके क्या हैं? आप मुझे बताओ, चाहे बच्चे कैसे भी हो, मैं बच्चों को नामीकरण कभी नहीं करूँगी, उनको अलग कभी नहीं करूँगी। और यहाँ पे लिखा हुआ है कि कैसे कर सकते हो, ठीक है। तो ये बात एकदम गलत है, हमें बच्चों को अलग नहीं करना है, चाहे वो बच्चा कमज़ोर हो। और आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप अलग अलग ग्रुप बना दो, इसमें कमज़ोर बच्चे और इसमें तेज़ बच्चे, ये भी नहीं करना है, लेबल भी नहीं करना है, ठीक है। नामीकरण का मतलब लेबल, तो तीसरा हो जाएगा। चलिए सिक्सटीन देखिए, एक समावेशी कक्षा में कक, ठीक है, कक्षा में किसी भी बच्चे के लिए पाठ्यचर्या में समावेशन नहीं किया जाना चाहिए, करना चाहिए भाई, ये तो नहीं लगा कि गलत कर दिया। यदि पाठ्यचर्या में उन्हें लचीलापन प्रदान किया जाता है तो बच्चे नहीं सीखेंगे, बल्कि लचीलापन तो देना चाहिए तभी तो बच्चा सीखेगा, ये भी गलत, फोर ऑप्शन। सेवनटीन देखिए, देखिए इंक्लूसिव एजुकेशन की बात हो रही है, समावेशी शिक्षा किस प्रकार की स्कूल एजुकेशन सिस्टम प्रोवाइड कराती है, ठीक है। तो पहला लिखा है कि विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों की ज़रूरत को पूरा करने के लिए नहीं, हर तरीके के बच्चा के लिए। आपने तो एक स्पेसिफिक दे दिया, स्पेशल नीड्स, केवल गलत, केवल ये भी गलत। बच्चों की शारीरिक, संज्ञानात्मक, सामाजिक, भाषिक या किसी प्रकार की अलग स्थिति के बावजूद सभी बच्चों को शामिल करना, और ये हमारा सही है, ठीक है। चलिए 18 क्वेश्चन देखिए। एक छात्र को लंबे समय तक अपना ध्यान बनाए रखने में कठिनाई हो रही है और वो बेचैन हो जाता है, वो क्योंकि बैठ ही नहीं सकता ज़्यादा देर तक, तो ऐसी विशेषताएं किस प्रकार की विकलांगता की ओर संकेत करती है, बताइए किस चीज़ की दिक्कत है? वही है ADHD, attention deficit hyper activity disorder, इसमें बच्चे ज़्यादा देर तक नहीं बैठ सकते हैं, फोकस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। डिसलेक्सिया तो आपका पढ़ने से संबंधित है। ऑटिज्म मतलब बच्चे अपने में ही लीन रहते हैं, तो इसका दूसरा हो जाएगा। चलो, जो गिफ्टेड चिल्ड्रन होते हैं उनमें क्या होता है, प्रतिभाशाली बच्चों में को किसी भी शैक्षणिक संशोधन से लाभ नहीं मिलता, मिलता है, ये तो गलत लिखा है। को उनकी रुचि के अनुसार जटिल कार्यों को करने के लिए प्रोत्साहित नहीं करना चाहिए, गलत। को अपने साथियों की तुलना में हमेशा उच्च भावनात्मक परिपक्वता द्वारा पहचाना जा सकता है, हमको कंपेयर थोड़ी न करना है, ये भी गलत। को सीखने की विशिष्ट ज़रूरतें होती हैं जिन्हें अक्सर कक्षा में नज़रअंदाज कर दिया जाता है। जी हाँ, जो गिफ्टेड बच्चे होते हैं ना, इनके अंदर एक स्पेसिफिक लर्निंग नीड्स होती है जो कि मोस्टली इग्नोर किए जाते हैं, क्लास में इन पे कोई ध्यान नहीं देता है। बात एकदम सही है। फोर ट्वेंटी देखिए, शारीरिक गति विकलांगता से जूझते विद्यार्थियों के लिए इसमें से कौन सी जो गतिशीलता है वो एक सहायक तकनीक का उदाहरण है। याद रखना, शारीरिक गति विकलांगता की बात हो रही है। व्हील चेयर, बड़ी मुद्रित किताबें, शब्द सुझाव सॉफ्टवेयर या फिर टैक्टाइल मटेरियल्स जिसको छूकर बच्चे सीखेंगे। अब एक एक बात बताओ, शारीरिक गति की बात हो रही है ना, मतलब वो बॉडी अच्छे से मूव नहीं कर सकते हैं, तो उनके लिए व्हील चेयर अच्छा होगा ना, ना कि ये। तो फर्स्ट ऑप्शन। चलिए ट्वेंटी वन देखिए, which one of the following optimizes motivation to learn, इसमें से कौन सा कारक सीखने की अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है, मतलब मोटिवेट करता है। बहुत आसान, बहुत कठिन टाइप के प्रश्न नहीं, एक्सट्रिंसिक फैक्टर्स नहीं, और फेल होने का डर ये भी नहीं। तो पर्सनल सेटिस्फैक्शन होना चाहिए इन मीटिंग टारगेट्स, लक्ष्यों की पूर्ति करने में खुद की संतुष्टि। जैसे कि आज आपने अपना टारगेट बनाया होगा कि आज आपको इतना पढ़ना है, अब रात तक आप ये अपना टारगेट कंप्लीट कर लोगे ना तो आपको सेटिस्फैक्शन फील होगा, नहीं करोगे तो आप सोचोगे कल तो मैं ज़रूर करूँगा या करूँगी। सो दूसरा सही हो जाएगा।
बाईस देखिए, मध्य विद्यालय में बच्चे सक्रिय रूप से अर्थ का निर्माण किस प्रकार द्वारा नहीं करते हैं? नहीं पे ध्यान देना है और अर्थ का निर्माण की बात हो रही है, ठीक है। प्ले के माध्यम से करते हैं, एक्सपेरिमेंट भी करते हैं, इंटरेक्शन भी करते हैं, बट रिपीटेड ड्रिल नहीं करते हैं ना कि आप एक ही चीज़ को बार बार कर रहे हो। ये कौन सा अर्थ का निर्माण हो रहा है? तो यही हो जाएगा। चलो तेईस देखो, शिक्षा की समसामयिक नीतियाँ, contemporary policies of education such as national education policy, मतलब राष्ट्रीय शिक्षा नीति, इस बात पर जोर देती है कि स्कूलों में शिक्षा किस तरीके की होनी चाहिए। तो एनईपी 2020 क्या बताता है बताइए? क्या कंडीशनिंग होनी चाहिए? पैसिव तो होगा नहीं, बच्चों को डायरेक्ट आप इंस्ट्रक्शन दे दे रहे हो, नहीं। यस, एनईपी जो 2020 है ना, वो खोज और अन्वेषण पे फोकस करता है, discovery and exploration. So four option will be right. चलिए 24 देखिए, निम्न में से कौन सा कथन एक सामाजिक रचनात्मक कक्षा में होने वाले आकलन के संदर्भ में सही नहीं है? Which of the following statement about assessment in a socio constructivist classroom is not correct? मतलब जहां पर भी ज्ञान का निर्माण नहीं हो रहा होगा वो हमारा गलत वाला होगा, नहीं वाला आपसे पूछा है। तो चलो देख लेते हैं। देखिए पहला लिखा है कि assessment should be an integral part of the teaching learning process. Yes, जो हमारा असेसमेंट होता है वो एक समग्र हिस्सा होना चाहिए। दूसरा लिख रहा है कि assessment should be undertaken only at the end of the year. ये केवल इसने जो लिख दिया ना, इसी वजह से गलत हो गया और यही सही हो जाएगा। ठीक है, बाकी का भी पढ़ लेते हैं कि आकलन एक समय अवधि के दौरान होने वाले बच्चों का, जैसे कि हम बीच बीच में भी बच्चों का असेसमेंट ले सकते हैं और अलग अलग इसमें हमको टूल्स को यूज करना चाहिए असेसमेंट के लिए। बट हमसे पूछा था गलत और गलत यही होगा। ठीक है, पच्चीस देखिए, शिक्षिकाओं को बच्चों को कक्षा में अपने अनुभव को साझा करने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। यस, बच्चे स्कूल में अपने साथ सीखने के महत्वपूर्ण अनुभव लेकर आते हैं, ये भी सही है। तो हमारा पच्चीस का पहला हो जाएगा। ट्वेंटी सिक्स देखिए, जब विद्यार्थी किसी कार्य में अपनी असफलता का कारण और कारक को मानते हैं तब वे कड़ी मेहनत में लगने की संभावना रखते हैं। तो क्या ये बाहरी होगा या आंतरिक होगा? सबसे पहले तो ये बताओ।
तो देखो जब भी मान लो मैं मैं कोई काम कर रही हूँ उसमें मैं फेल हो जाऊँगी तो मैं ये वो मेरा आंतरिक होगा, मतलब असफलता का कारण आंतरिक होगा, और फिर वो नियंत्रण योग्य कारकों को मानकर कड़ी मेहनत करेंगे कि यस फिर से हम सफल हो सकते हैं, ठीक है। तो ये तो एकदम गलत है, आप खुद देख लेना सारे ऑप्शंस, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। एक बार मैं इसको इंग्लिश में एक्सप्लेन जरूर करूँगी। देखो, when students attribute their failure at a task to internal and controllable होगा, मतलब आप उसको नियंत्रण कर सकते हो। एक बात बताओ, आप फेल हो गए तो क्या इसके बाद आप सफल पास नहीं हो सकते हो? वो तो आपके कंट्रोल में है ना, तो ये अनकंट्रोल वाले कैसे हो सकते हैं सही? और कोई भी चीज़ हम हमको अपना टारगेट अचीव करना है, कोई भी चीज़ होती है वो हमारा इंटरनल होता है ना कि एक्सटर्नल होता है, इसलिए ये गलत हुए हैं। पहला इसमें सही होगा। सत्ताईस देखिए, effective problem solving is not promoted by, प्रभावी समस्या समाधान को किसके द्वारा बढ़ाया बढ़ावा नहीं किया जा सकता है? चलो देखते हैं। बच्चों को विचार मंथन करने और डिस्कशन के लिए करना चाहिए, तो सही आंसर है। और क्योंकि इसमें हमसे नहीं पूछा है, बच्चों को सहज अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करना, ये भी सही है। और focusing on reproduction of knowledge as it is, मतलब आप बार बार बच्चों को कह रहे हो कि पुनरुत्पादन पे ज़्यादा फोकस करो, ठीक है। कई दृष्टिकोण लाने पर ध्यान केंद्रित करना, ये सही है। देखो इसका क्या मतलब है कि हम यहाँ पे ना प्रॉब्लम सॉल्विंग की बात कर रहे हैं, और अगर आप फोकस कर दोगे ना आप अपने नॉलेज के रिप्रोडक्शन पे, तो आप इसमें अच्छे नहीं हो पाओगे प्रॉब्लम सॉल्विंग पे, ठीक है। इस वजह से हमारा गलत वाला सही हो जाएगा तीसरा। क्वेश्चन देखिए twenty eight, formation of alternative concept conceptions among their children should be strongly discouraged, नहीं, शुड बी इग्नोर्ड, नो, और डेफिनेट इंडिकेटिव ये भी नहीं। ये एक नेचुरल प्रोसेस हो सकता है, नेचुरल ऑकरेंस हो सकता है, केवल बच्चों में नहीं वयस्क में भी हो सकता है, इसलिए तीसरा सही होगा। इसको एक बार मैं हिंदी में डिस्कस कर लेती हूँ। बच्चों में जो अल्टरनेटिव जो संकल्पनाएं होती हैं, आप उसको हतोत्साहित नहीं करोगे, ना ही हम उसको इग्नोर करेंगे, और ना ही इसका मतलब होता है कि बच्चों की कम मानसिक समझ का एक निश्चित संकेत है, नहीं। वैकल्पिक संकल्पनाएं हो सकती हैं, बच्चों में भी हो सकती हैं, वयस्कों में भी हो सकती हैं, एक नेचुरल ऑकरेंस है, ठीक है। सो तीसरा। ट्वेंटी नाइन देखिए, निम्न में से किस विश्वास का सीखने पर नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा? इन चारों में से बताओ कि किसका एक नेगेटिव इन्फ्लुएंस करेगा ये सीखने पे। मैं लड़की हूँ इसलिए मैं गणित में अच्छा प्रदर्शन नहीं करती और ना ही कब कर, कभी कर पाऊंगी। ये एक ऐसा विश्वास है ना जिसकी वजह से मैंने देखा बहुत ज़्यादा लॉस होता है, बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है, और यही सही होगा। हमारे प्रयास का नंबर लाने में, यस आप मेहनत करो, प्रयास करो, नंबर आएंगे ही आएंगे। अगर मैं ज़्यादा पढ़ती तो मैं परीक्षा में बेहतर कर सकती थी, ये पॉजिटिव है। अपने सीखने को सुसाधित करने के लिए मैं कैसे सीखती हूँ, मुझे इस पर मनन करने की आवश्यकता है, ये भी सही है। बट ये बात एकदम गलत है कि मैं लड़की हूँ इसलिए मुझे मैथ नहीं आएगा, पहला।
तीस देखिए, एक सामाजिक सामाजिक रचनावादी कक्षा में बच्चों में समीपस्थ विकास का क्षेत्र किस प्रक्रिया द्वारा निर्मित होता है? और आपको भी पता है इसका आंसर होगा संवाद। एक बार इंग्लिश देख लेते हैं। देखो बात किस चीज़ की हो रही है। In a socio constructivist classroom zone of proximal development Z P D is created in children. किस प्रोसेस से आप बच्चों के अंदर जो है जेड पी डी जो है वो आप क्रिएट कर सकते हो? तो डिसइंटरेस्ट, नेगेटिव कंडीशनिंग, ये तो पहले ही ख़त्म। ना भी समझ में आए एग्जाम में तो पहले एलिमिनेट कर दो, जो बच गया वही सही होगा। डायलॉग, संवाद के माध्यम से, वाद विवाद के माध्यम से, विचारों के माध्यम से, ठीक है। तो ये हमारा CDP का अभी तक के सारे क्वेश्चंस आंसर थे। अगर आपको पसंद आता है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो करके अपने सारे क्वेश्चंस पूछ सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.